कि नमस्कार दोस्तों मैं मुझे एक नॉटिफिकेशन मिला वह आपकी सरकारे रिजल्ट ओट कोम पर मैंने दिखा था कि उस पर दिखाया जा रहा है वहीं से मेरे पास में मैसेज आया था कि एचिटेट की डेटा चुकी है लेकिन जैसा कि हमने आपसे प्रोमिस किया है कि जब तक हम किसी भी नॉटिफिकेशन की जाच परताल नहीं कर लेते हैं तब तक हम आप लोगों तक नहीं सेंड करते हैं नहीं भेजने का काम करते हैं तो दोस्तों उसी की जाच परताल करते हुए मैं जब एचिटेट की एक्जाम डेट 2020 एप्लाई ऑनलाइन www.hdet इस तरीके से उन्होंने दिखाया है हूं वहाँ पर उन्होंने डेट वगारा सब दी हुई है वह मैं सारा आपको यहां पर दिखाने वाला हूं एचिटेट नोडिफिकेशन ऑनलाइन फॉर्म जैसे कि यहां पर हर्याना विशु यहां पर दी गई है फी सब्मिट के बारे में यहां पर दिया गया है किसको कितनी फी पे करनी है तो दोस्तों यह सारा का सारा मामला जब मैं वहां सर्च करता हुआ पहुचा तो मैंने पहले तो यहां पढ़ा कि मैंने सूचा कि हो सकता है किसी ने न्यूज जो दी है वो ग 2020 has fixed as that exam 2020 in November 2020 यानि कि November में फार्म भरे जाएंगे online application will be started soon और ये जो है उन्होंने बता है कि बहुत जल्दी ही जो फार्म है वो आने वाले हैं अभी तक कोई डेट नहीं आई है जब कि उसमें जो न्यूज आ रही है उसमें date वगरा सब कुछ दिया हुआ है तो वो इस तरीके की न्यूज गलत है लेकिन हाँ संभावने जताई जताई जा रही है जिसको मैंने यहाँ पर इसको आपको headline किया है यहाँ पर आप देख लीजे highlight वाले को तो यहाँ पर साप साप लिखा हुआ है कि आईए जल्दी all candidates stay connected with us all latest office update यानि कि सभी candidates हमारे साथ update रहे हमारे जो हमारी sites है उस पर update रहे हम आपको तुरंट news देंगे यानि कि यह भी कह रहे हैं कि अभी कोई date नहीं है सिप आप update रहे है उसके बाद में यहाँ पर board of education हरियाना invited online application form हरियाना test 2020 in Indian entrance exam teacher TET test mandatory for the getting teaching job of government school from class 1 to 8 date तो यहां भी उन्होंने कुछ नहीं किया आगे age limit दे रखा है इन्होंने आगे eligibility criteria दे रखा तो यह बहुत सारी चीज़ें यहां पर दी हुई है और साथ में उन्होंने यहां पर site भी दे दिये जो आपका हरियाना वाली site है एचिटेट की जो sites है जो government official sites है वो इसको यहां पर दिया गया है और जब हम यहां पर click करते हैं देखो यहां आप एक चीज़ और देख लीजें यहां पर how to apply सब कुछ दिया हुआ है कैसे apply करना है लेकिन इन्होंने भी नीचे दे दिया गया है important date for agitate online form online application facility यहां कुछ faculty नहीं है यहां कुछ भी last date registration की भी कुछ नहीं है और correction date भी कुछ नहीं है downloading admit card नमबर में होंगे exam date भी नमबर में है यानि कि कुछ भी नहीं दिया है इन्होंने तो वो यहां पर जो दिया गया है वो सारी के सारे आपके notification जो है गलत है apply link online यहां पर दिया है correction link सून दिया हुआ है admit card सब कुछ यहां पर एवलेबल सून दिया है और यहां से जब हम उसकी sites पर जाते हैं जब हम government sites पर जाते हैं यहां इस link पर click करते हैं तो आपके सामने यह page खुलकर आता है यह आप देख लीजे यह हर्याना की जो government sites यह यह खुल गई है और यहां पर notification जैसे आपके state में आते हैं इसी प्रकार से यहां आपके कोई भी notification आप यहां चेक करते रही हैं यहां अभी तक कोई notification government की तरब से नहीं आया है किसी भी तरीके का कोई notification यहां पर आपके सामने नहीं है यह आपके total यहां पर सारे notification जितने चल आप एक एक करके देख सकते हैं, यहां किसी को भी यहां पर नहीं दिखाया जा रहा है, तो इस तरीके की नियूज पर हाँ, अलर्ट जरूर रहिए, अलर्ट जरूर रहिए, लेकिन किसी के बहकावे में ना आईए, मैं आप से बार बार यही कहूँगा, कि अगर आपको कोई भी एक्जांग का अप डेट मिलता है, तो एक बार निद्ध्याक लाशीश को जरूर चेक कर लीजेगा, क्योंकि हम जब तक किसी भी पॉइंट की जड़ तक नहीं पहुँशते हैं, जब तक किसी पॉइंट की तहह तक नहीं पहुँशते हैं, आप लोगों तक ले जाने क काम नहीं करते है ये भी वीडियो मैंने सिब आपको अलर्ट रहने के लिए कि सिब आप अलर्ट रहिए लेकिन किसी के बैगावे में ना यह तो दोस्तों इसी के साथ मैं मुनोद कारतिक विदा लेता हूं और तो हमारे नए अपडेट पाने के लिए हमारे जो नित्यागलाजी चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए और डेली करेंट अफेर के लिए भी हमारे जो टेलीग्राम चैनल है उसको जोईन कर सकते हैं नित्यागलाजी टेलीग्राम पर जाकर आप सरसमारेंगे तो बिल्कुल ला जाएगा तो दोस्तों बहुत जल्द मैं आपके सामने दुबारा होंगा इसके नए अपडेट के साथ में तो दोस्तों मैं लेता हूँ विदा तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद जैवार।